Hey, so hello and welcome back everyone to this another beautiful beautiful सा video। आज हम लोग देखने वाले Ryland versus Fletcher, M C Mehta versus Union of India. ये जो केस लॉ है ये बहुत बहुत ज़्यादा फेमस केस लॉ है in the paper of J I G L and बहुत सारे टर्म्स में, बहुत सारे टर्म के पेपर्स में ये क्वेश्चन जो है अबाउट the case law ये पूछा गया है अनेकों बार, समझ में आ रहा है, एंड बहुत बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है ना कंफ्यूज हो जाते हैं या फिर भूल जाते हैं रायलैंड वर्सेस फ्लेचर का केस क्या था। M C Mehta versus Union of India, ये केस जो है ये भी इंस्पायर हुआ है Ryland versus Fletcher. I mean the judgement of this case was inspired from the Ryland versus Fletcher, ये हम लोग कह सकते हैं। तो क्या है ये Ryland versus Fletcher and M C Mehta versus Union of India, ये हम लोग देखने वाले आज, समझ में आ रहा है। तो आप बहुत अच्छे से देखना है, टेन मिनट कंसेप्ट में ये कंप्लीट कर दूंगा मैं, दस मिनट लगेगा बस ज़्यादा से ज़्यादा, एंड आपको पूरा एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। कहानी रायलैंड वर्सेस फ्लेचर की, हुआ क्या बताओ सर। देखो हमेशा याद रखना कि कभी भी केस अगर फाइल हो रहा हो किसी भी कोर्ट में तो दो पार्टी रहता है, एक रहता है प्लेंटिफ, एक रहता है डिफेंडेंट। एक रहता है प्लेंटिफ, दूसरा रहता है डिफेंडेंट। प्लेंटिफ वो बंदा रहता है जो हमेशा केस करता है किसी और के ऊपर, और जिसके ऊपर केस किया गया है वो अपने आप को डिफेंड करता है, इसलिए हम लोग कहते हैं इसको डिफेंडेंट। समझ में आ रहा है। तो इस केस में भी एक प्लेंटिफ था, एक डिफेंडेंट था और एक तीसरा बंदा था जो था इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर। कौन था बताओ? Independent contractor. समझ में आ रहा है। ये जो डिफेंडेंट है इसने कुछ कार्य किया होगा जिसके कारण इस प्लेंटिफ ने इसके ऊपर केस कर दिया, ऑब्वियस सा बात है सर। अब बताओ सर हुआ क्या था। डिफेंडेंट जो था उसने एम्प्लॉय किया एक इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर को, एक इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर को पकड़ा और उसको कहा कि भाई मेरे मेरे के काम कर दे। तो वो काम क्या था? काम था to make a water reservoir. अब ये जो वाटर रिजर्वर था ये क्या था? वाटर रिजर्वर एक पानी का टंकी है। आप टंकी के हिसाब से भी कर सकते हो या फिर आप डैम के हिसाब से भी बना सकते हो, बहुत मतलब जहाँ पे वाटर स्टोर होके रहता है, समझ में आ रहा है ना। तो उसका एक ज़मीन था, ज़मीन के ऊपर उसने एक रिजर्वर बनाया, बहुत भारी कैपेसिटी का रिजर्वर था। और ये रिजर्वर इसलिए बनाया गया क्योंकि डिफेंडेंट के पास एक मिल था। अब उस मिल में काम करने के लिए पानी चाहिए था, तो उस पानी जो है उसका सप्लाई वो इस रिजर्वर से लेता था, समझ में आ रहा है ना। स्टोर करके रख देता था, उसके बाद रिजर्वर से पानी लेके मिल में कार्य जो है, काम जो है वो होता था, समझ में आ रहा है। Built to supply for his mill, किसका मिल? डिफेंडेंट का मिल। अब हुआ ऐसा भाई मेरे, हुआ ऐसा, हुआ कुछ ऐसा कि डिफेंडेंट ने, ठीक है, उसने बनाया एक रिजर्वर, बहुत ब्यूटीफुल सा रिजर्वर बनाया अपने लैंड में, उसी का लैंड था, समझ में आ रहा है। किसको बनाने के लिए बोला? इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर को बोला। बोला इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर तू जाके बना दे मेरे लिए ये आ, जो है वाटर रिजर्वर, समझ में आ रहा है। अच्छा, जैसे इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर ने वाटर रिजर्वर बनाया और इसमें पानी भरना शुरू कर दिया, तो इस रिजर्वर के नीचे, इस ज़मीन के नीचे कुछ माइनिंग शाफ्ट्स थे। माइनिंग शाफ्ट्स क्या होता है सर? बारूद होता है, बारूद। माइनिंग शाफ्ट्स थे जो कि यूज़ किया जाता है माइनिंग के दौरान, ठीक है। तो ये माइनिंग शाफ्ट्स में प्रेशर इतना ज़्यादा गिर गया, ये पुराने माइनिंग शाफ्ट से ज़मीन के नीचे ना तो डिफेंडेंट को पता था ना तो इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर को पता था, किसी ने प्रॉपरली ज़मीन को चेक नहीं किया इस रिजर्वर को बनाने से पहले। तो ये माइनिंग शाफ्ट जो है इस वाटर कैपेसिटी का जो भार था वो ले नहीं पाया एंड वो ब्लास्ट हो गया। जैसे ये वाटर ब्लास्ट हो गया, जैसे ये वाटर गिर गया, ये वाटर निकल के यहाँ से निकल के निकल के निकल के उसके पड़ोस के कोल माइन में जाके गिर गया। कोल माइन में जाके पानी जो है वो घुस गया। कोल माइन, क्या? कोल माइन, जहाँ पे कोयले का काम होता है, समझ में आ रहा है। इससे पानी निकल के इसके बाजू में ही ये जो प्लेंटिफ है इसका एक कोल माइन था। अब देखो ये नीचे झुक के बैठा है, वो देख रहा है कि जितना सारा कोल माइन कोल्स था वो सारा भीग गया। और अगर एक बार को, कोयला जो है वो भीग जाता है तो बहुत दिक्कत हो जाता है, इसका वैल्यू गिर जाता है, हमेशा इसको सुखाना पड़ता है, बहुत दिक्कत है। तो इसलिए इसको बहुत ज़्यादा डैमेज जो है वो हुआ। किसको हुआ बताओ? इस इस कोल माइन के ओनर को। अब यही कोल माइन का ओनर जो है इसने केस कर दिया हमारे प्यारे डिफेंडेंट के ऊपर। समझ में आ रहा है? डिफेंडेंट के ऊपर केस कर दिया, समझ में आ रहा है। तो प्लेंटिफ ने क्या किया? प्लेंटिफ ने केस फाइल कर दिया अगेंस्ट डिफेंडेंट। कोर्ट ने जजमेंट सुनाया। कोर्ट जजमेंट सुनाने से पहले डिफेंडेंट कहने लगा, सर मैंने तो ये जानबूझ के नहीं किया, मेरा तो ना कि ना ही मेंस रिया था ना कुछ भी था। तो कोर्ट ने जजमेंट सुनाया, डिफेंडेंट मेड लायबल, डिफेंडेंट को लायबल घोषित किया गया था। Defendant had to compensate for the damages, ये जो डिफेंडेंट है इसको डैमेजेस कंपेंसेट करना पड़ा। क्यों? कोर्ट ने रीजन दिया, देखो कोर्ट ने रीजन दिया ये, कोर्ट ने बोला कोर्ट ने बोला we think, हमको लगता है that the true rule of law is that the person who for his अपने पर्पस के लिए लाया, ब्रिंग ऑन his land, उसके ज़मीन पे, and collects and keep, collect करके रखा या फिर रखा, there anything likely to do mischief if it escapes, मतलब कोई भी ऐसा सामान रखा जो कि डैमेज कर सकता है अगर वो एस्केप हो जाए, अगर वो एस्केप हो जाए तो डैमेज कर सकता है अपने आस पड़ोस के लोगों को। Must be kept at his own peril. Peril का मतलब होता है इसके खुद के रिस्क पे, ठीक है, इसको हम लोग रिस्क भी कह सकते हैं, आपके रिस्क पे आपको काम करना है, आपने लेकर आया, आप खुद के रिस्क पे ये रखोगे। समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है? एंड if अगर he does not do so, Is prima facie answerable for all damages which is the natural consequence of its escape. Natural consequences क्या है? एक बार एस्केप कर लिया तो डैमेज होगा, डैमेज होगा, समझ में आ रहा है, डैमेज होगा। और अगर डैमेज हो रहा है तो आप ही आंसरेबल रहोगे, आप ही रहोगे आंसरेबल, क्योंकि आप अपने खुद के रिस्क पे ये सामान आपके खुद के काम के लिए, ठीक है, ओन पर्पस, आपके खुद के काम के लिए आपने लाए, ये खुद के काम के लिए आपने लाए, आपके रिस्क पे आप रख रहे हो। अब आप अब आप आंसरेबल होगे अगर किसी भी प्रकार का डैमेज हुआ था, जो कि नेचुरली होगा ही, क्योंकि ये नेचुरल कॉन्सिक्वेंस है अगर ये एस्केप हो रहा है तो। नेचुरल कॉन्सिक्वेंस मतलब पकड़ लो आप डेंजरस आप कुछ चीज़ ला के रखे हो आपके कंपाउंड में, ठीक है, जो अगर लीक कर गया तो आसपास के घरों को डैमेज हो सकता है। समझ में आ रहा है? तो वो ऐसा ही चीज़ है, ये समझ चुके। ये कोर्ट ने जजमेंट दिया कि भैया आपने जो है ना, आपने ये रिजर्वर बनाया, ठीक है, इतना ज़्यादा पानी अगर आप रख रहे हो तो ये डेंजरस ही है ना, इतना ज़्यादा पानी अगर किसी के घर में भी घुस गया तो बहुत दिक्कत हो सकता है, बहुत ज़्यादा डैमेज हो सकता है। तो ये डैमेज हुआ इस कोल माइन के ओनर को, प्लांटिफ को। अब ये प्लांटिफ जो है इसको कंपेंसेट करोगे, कौन करोगे? डिफेंडेंट करेगा कंपेंसेट। ये समझ में आ चुका है सर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आगे बढ़ते। अब M C Mehta versus Union of India का भी केस कुछ ऐसा ही था। जजेस ने रेफरेंस लिया, किसका रेफरेंस लिया? Ryland vs Fletcher के केस का। ये fourth and sixth December nineteen eighty five का कहानी है, जहां पे Shri Ram food and fertilizers industry से एक हार्मफुल गैस लीकेज हुआ। उस गैस का नाम है ओलियम गैस। उसके यूनिट से गैस जो है लीकेज हुआ। अब ये ओलियम गैस क्या है मैं आपको समझा देता हूँ। ये H two S O four plus S O three का कॉम्पोजिशन रहता है, इसमें रहता है sulphuric acid and sulphur trioxide, जो कि बहुत हार्मफुल है किसी भी इंसान के कंजम्पशन के लिए। तो कोई भी इंसान अगर इनहेल भी कर रहा है इस गैस को, बीमार पड़ सकता है, वो मर सकता है। समझ में आ रहा है? तो कोर्ट ने जजमेंट यही सुनाया कि देखो Ryland vs Fletcher में भी ऐसा ही हुआ था। क्या हुआ था? डेंजरस गैस आप लेकर रखे हो, डेंजरस गैस आप लेकर रखे हो आपके आपके टेरिटरी में, आपके यूनिट में, अगर वो एस्केप कर रहा है, अगर वो लीक कर रहा है एंड आसपास पड़ोस के किसी भी इंसान को डैमेज कर रहा है, तो आप ही लायबल रहोगे। Shri Ram fertilizers industry held liable for compensation. क्या ये समझ में आ चुका है? क्या समझ में आ चुका है? अब एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज समझो, ये चैप्टर कौन सा है? चैप्टर है टॉर्ट्स। टॉर्ट्स में अपना टॉपिक था स्ट्रिक्ट लाइबिलिटी, जिसके अंदर हम लोग देखते थे Ryland vs Fletcher का केस। अब ये जो स्ट्रिक्ट लाइबिलिटी है इसका कुछ एक्सेप्शंस भी है। अगर ये लीकेज हुआ, अगर ये पानी का लीकेज हुआ, तब भी डिफेंडेंट जो है वो लायबल नहीं रहेगा। अगर अगर ये गैस का लीकेज हुआ तब भी डिफेंडेंट जो है वो लायबल नहीं रहेगा, कंपेंसेशन जो है डिफेंडेंट जो है वो लायबल नहीं रहेगा। कौन से केसेस में, कहाँ पे वो एक्सेप्शंस है वो हम लोग देख लेंगे। सबसे पहला एक्सेप्शन है damage due to natural use of land. आपने लैंड का नेचुरल यूज़ किया। नेचुरल यूज़ का मतलब होता है जो हर कोई यूज़ करता है जिस भी पर्पज़ के लिए लैंड, उसी पर्पज़ के लिए आपने यूज़ किया, ना कि आपने बहुत ही ज़्यादा डेंजरस कुछ लाया लेकिन फिर भी आपसे या फिर आपके जगह से कुछ हार्म, कुछ हानि जो है वो हुआ। इसके एग्जाम्पल मैं आपको ये बता सकता हूँ कि आपके घर में क्या एल पी जी गैस रहता है। अगर आपका घर में एल पी जी गैस लीकेज हो रहा है क्या, और लीकेज होके आपका घर पकड़ लो, मतलब ऐसा ना हो, आ, पकड़ लो यार आग लग गया फॉर एग्जांपल, तो आपके आसपास के घर का भी आग लग गया, ठीक है, तो हार्मफुल गैस तो है ही ये एल पी जी गैस जो कि हार्म हो सकता है, लीकेज हुआ है, लेकिन क्या आप लायबल रहोगे? आपके जो आसपास के घर जल चुके हैं क्या उसके लिए आप लायबल रहोगे? आंसर है नो, क्योंकि आपने नेचुरल यूज़ किया ना, ये नेचुरल पर्पज़ के लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ, सभी यूज़ करते हैं, मैं अकेला नहीं, नेचुरल पर्पज़ है, मैं अपने ज़मीन को नेचुरल पर्पज़ के लिए यूज़ कर रहा हूँ, तो damage due to natural use of land, तो आप लायबल नहीं रहोगे। कंसेंट ऑफ प्लेंटिफ, इसका मतलब ये होता है जो आपके ऊपर केस कर रहा है ना, उससे आपने पहले परमिशन ले लिया था कि भाई मैं बिजनेस करने वाला हूँ, यहाँ पे ओलियम गैस जो है वो रखने वाला हूँ, ये बहुत डेंजरस रहता है, क्या मैं करूँ, तेरे को दिक्कत तो नहीं है? तो प्लेंटिफ ने कहा कोई दिक्कत नहीं है भाई, तू मेरा भाई है, तू रख सकता है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, तो आपने प्लेंटिफ से कंसेंट ले लिया। एक्ट ऑफ थर्ड पार्टी, किसी थर्ड पार्टी की वजह से आपका ये एस्केप हुआ है। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर समझाऊँ कि ये जो वाटर आपका रिजर्वर था, ये आप देख रहे हो कि बहुत सारे स्टैंड के ऊपर ये खड़ा है, किसी थर्ड पार्टी ने आके यहाँ से बहुत सारे स्टैंड जो है वो उसने तोड़ दिया, सपोर्ट जो है वो तोड़ दिया, जिसके कारण ये गिर गया, गिर के लीक हो गया। तो उस थर्ड पार्टी को लायबल करेंगे ना, ना कि डिफेंडेंट को लायबल करेंगे। समझ में आ रहा है? लेकिन ये आपको कोर्ट में प्रूव करना होगा कि थर्ड पार्टी आया था, ऐसा कुछ घटना घटा था। समझ में आ रहा है? ये हो चुका है एक्ट ऑफ थर्ड पार्टी। तीसरा है स्टैट्यूटरी अथॉरिटी, मतलब गवर्नमेंट के कारण, गवर्नमेंट के कारण मतलब गवर्नमेंट के इंस्ट्रक्शंस में ही आपने वो सामान रखा है, गवर्नमेंट के इंस्ट्रक्शंस में ही आपने वो काम किया है। गवर्नमेंट गवर्नमेंट ने कहा, देखो गवर्नमेंट आपको काम दिया, आपको किस प्रकार का काम दिया, आप एक इंडस्ट्री हो, बोला कि देखो तुम ये गैस जो है संभाल के रखो, आपका खुद के पर्पस के लिए आपने नहीं रखा, आपने गवर्नमेंट के पर्पस के लिए रखा है। तो स्टैट्यूटरी अथॉरिटी के कारण अगर कुछ हो रहा है, उसके डायरेक्शन को फॉलो करते हुए अगर कुछ हो रहा है, तब आप लायबल नहीं रहोगे। एक्ट ऑफ गॉड का मतलब होता है भगवान ने कुछ कर दिया। भगवान ने क्या कर दिया, जैसे ओ एम जी में आपने देखा होगा अर्थक्वेक, ठीक है, अर्थक्वेक, सुनामी, ठीक है, साइक्लोन, ये सारा क्या है, एक्ट ऑफ गॉड। इसके कारण अगर आपका गैस लीक हो रहा है या फिर आपका पानी गिर के किसी के घर में घुस चुका है, तो वो उसमें आप लायबल नहीं हो। फिर है escape due to plaintiff's own default. Plaintiff मतलब वही बंदा जो केस कर रहा है, उसके खुद के डिफ़ॉल्ट के कारणवश अगर लीकेज हुआ, उसके घर में घुसा, उसके कारणवश, ना कि आपके कारणवश। उसने पकड़ लो यार प्लेंटिफ ने, थर्ड पार्टी में जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल दिया है ना, उसी प्रकार से समझ लो प्लेंटिफ ने ऐसा मिस्चिफ किया, मिस्चिफ मतलब रॉन्ग काम किया। क्या रॉन्ग काम किया? उसने आके इसका पैर को तोड़ दिया, समझ में आ रहा है? प्लेंटिफ जो केस कर रहा है, जो केस कर रहा है मतलब यही बंदा यही बंदा आके आपका इसका जो पैर है उसको तोड़ दिया, उसका सपोर्ट को तोड़ दिया, इसके कारण इसके इसमें घुस चुका है। अभी ये रोने से कोई फ़ायदा नहीं है, आप ही का कारण था, प्लेंटिफ के ओन डिफ़ॉल्ट के कारण ऐसा कुछ हुआ है, प्लेंटिफ के ओन डिफ़ॉल्ट के कारण एस्केप हुआ है। तो ये था आपका पूरा पूरा case study for Ryland versus Fletcher and M C Mehta versus Union of India. शायद आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा, एंड अगर पसंद आया तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना and also subscribe to channel for more and more case laws. Thank you so much everyone, happy learning guys, bye bye, take care.